हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम लोग इस वाले integration क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये वाला क्वेश्चन मैंने पिछले वाले वीडियो में होमवर्क दिया था, उम्मीद करता हूँ आपने ट्राई जरूर किया होगा। अब आइए इसका सोल्यूशन देखते हैं कि कैसे इसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो substitution method के ऊपर बेस्ड है, लेकिन अब हम लोग इसे डायरेक्ट सॉल्व करना सीखेंगे। मेरे कहने का मतलब क्या है, मैंने आपको बताया था ये जो टू एक्स माइनस थ्री है, ये टू एक्स माइनस थ्री है, ये आपको ए एक्स प्लस बी के जैसा नजर आ रहा होगा। ठीक है, तो पहले हम लोग इसे क्या करेंगे ना, अलग अलग हिस्सों में तोड़ देंगे, क्योंकि यहाँ पे दो फंक्शन है, एक ये और एक ये। मैं लिखूंगा integration two x minus three इसका square d x plus integration root three x plus two d x. ठीक है, ये चीज हमें दिखेगी। ओके, देखिएगा मैंने आपको बताया था ये जो टू एक्स माइनस थ्री है, ये जो टू एक्स माइनस थ्री है, अगर आपको ये ए एक्स प्लस बी के जैसा नजर आए, ठीक है, तो ऐसे केसेस में ए की वैल्यू नोट करके देखिए, ए की वैल्यू टू है, ए की वैल्यू क्या है, टू है। इसे आप डायरेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं, मतलब ये हो जाएगा two x minus three, two power क्या करते हैं, ऐड करते हैं ना, तो two plus one divided by नीचे भी आ जाएगा टू प्लस वन। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जो ए की वैल्यू आती है ना, जब हम लोग इसको टू एक्स माइनस थ्री को एक्स प्लस बी के इक्वल मानते हैं, तो जो ए की वैल्यू आती है ना उससे डिवाइड भी करते हैं, यानी टू से डिवाइड भी करेंगे। ठीक है, बीच में प्लस, ध्यान से देखिए थ्री एक्स प्लस टू जो है, थ्री एक्स प्लस टू जो है, ये भी ए एक्स प्लस बी के जैसा नजर आ रहा होगा। ठीक है, यहाँ ए की वैल्यू थ्री है, बस ए की वैल्यू थ्री है। तो जैसे ये root three x plus two है, मैं इस रूट को हटा कर लिख सकता हूँ पावर वन बाई टू, है ना, रूट का मतलब पावर वन बाई टू, तो ये हो जाएगा normal three x plus two one by two plus one हो जाएगा, इंटीग्रेट करेंगे तो divided by one by two plus one, है ना, उसी चीज़ से डिवाइड भी करते हैं। अब जो ए की वैल्यू आई थी जो कि थ्री थी, तो उससे भी डिवाइड करेंगे, है ना, ये सब रूल था। अब इसे सॉल्व कर लेंगे तो ऊपर हो जाएगा टू एक्स माइनस थ्री का power three divided by two plus one three होगा, और थ्री को जब टू से करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, बीच में प्लस ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस टू का पावर वन बाई टू में वन जोड़ लीजिएगा, थ्री बाई टू आएगा, और नीचे भी हो जाएगा three multiply by three by two. तो ये टू तो ऊपर चल जाएगा, ये जो नीचे वाला टू है ये ऊपर चल जाएगा, तो हमें मिलेगा finally two x minus three का power three divided by six plus ये टू ऊपर चल जाएगा तो ये जाएगा टू ब्रैकेट में थ्री एक्स प्लस टू का power three by two divided by three three जा नाइन प्लस सी लगा दीजिए, यही हमारा आंसर होगा। बहुत ही ईजी integration था, आपकी प्रैक्टिस बढ़िया हो रही होगी। ठीक है, वीडियो छोड़ के जाएगा नहीं, क्योंकि आपके सामने एक और क्वेश्चन आने जा रहा है। वो क्वेश्चन है इंटीग्रेट ई का पावर एक्स प्लस वन का square multiply by e x और डी एक्स। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, substitution method पे लगाइएगा जरूर, ट्राई जरूर कीजिएगा, नहीं आएगा तो इसका सोल्यूशन मैंने अगले वीडियो में कराया है, वहां पे आप जाके देख लीजिएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।